हेलो एब्रीवन कैसे हैं आप सर फ्रेंट्स आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंट्रेस्टिंग है आपका भी बच्चा है तो आपने बच्चे की सर पर जो भवर होते हैं उनको लेकर आपके मंड में कुछ सवाल चलते हो भी बच्चे की सर पर भवर का क्या मतलब होता है किसी बच्चे के सर पर एक होता है किसी के दो होते किसी का एंटिक्लॉक होता है किसी का क्लॉक वाइज होता है तो इन चीजों का क्या मतलब होता है तो फ्रेंट्स अपना कुछ पर्सनल एक्स्पिरेंस कि मेरे घरवालों ने क्या कहा इस चीज को लेकर बड़े बुड़ करते हैं चाहिए प्राइश को तो यहां ज़दा कर जो सब बात करते हैं जो कि अपनी प्रेंटी नहीं होते हैं और अपनी माँ तरफ जादा अट्रेक्टे कर अश्छाय मेंगे तो इसके साथ पड़ाई लिखाएइन मान कर चलते हैं अब बात करते हैं जिन बच्चों के सरपर anti clockwise भवर होता है उनका क्या मतलब होता है तो वो बच्चे बहुत ज़िदा मेहन्ती होते हैं तो मेरे पापजी है उन्होंने ये से बताया था उजिए पंडित जी ने भी बताया था वही एक्सपिरिंस पे आप लोगे साथ शेयर कर लिया है अब बात करते हैं जिनके सर पर दो हुबर होते हैं जो कि मेरे बेवी बॉइ के पर हैं एक हुबर बेवी के सर पे क्लॉप बाई तो फ्रेंड्स ऐसा माना जाता है कि जिन बच्यों के सर पर दो हुबर होते हैं और बहुत ही जबर बहुती हुगोवर को देख आ सब कंज मस्टी होते हैं तो जो पंडी जी ने बताया और जो बड़ी गुरु ने बताया वो मेरे साथ तो एक दम सही सावित हुआ है तो आप इपने बच्चों के सर पर जल्दी चेक कीजिए कि आपके बच्चे की सर पर anti-clock wise है या clock wise है ठीक है तो फिर आप भी मुझे comment से बताया जरूर किया बच्चे पर कैसा भबर है दो है एक है clock wise है या anti-clock wise है ठीक है शेर जरूर कीजिएगा तो बस प्रेंट्स आज वीडियो में इतना ही मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में बाबाई टेक क्या थेंक्यों सो में